Hello Friends, आशा रखता हूँ आप सब अच्छे होंगे। हाजिर हो गए एक न्यू वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बार मुझे कमेंट्स मिला है कि indian train crossing 3D game में जो लैग इशू होता है बीच बीच में, उसको कैसे कम किया जाए, ठीक है। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कौन सा ऐसे सेटिंग्स है जिसके मदद से हम यहाँ पर Indian train crossing 3D game में थोड़ा यहाँ पर लैग इशू कम कर सकते हैं, ठीक है। और हमारा gameplay जो है वो काफ़ी हद तक यहाँ पर स्मूथ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसके लिए वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। तो चलो यहाँ पर देखो फ्रेंड्स, जो ऑप्शन होता है ना ग्राफिक्स के, तो यहाँ पर चार ऑप्शन हमें देखने को मिलता है, लो, मीडियम, हाई और अल्ट्रा, ठीक है। तो पहले यहाँ पर देखो फ्रेंड्स, नीचे एक लिखा हुआ है change graphics to low if your game is not running smoothly. तो यहाँ पर एक चीज़ हमें समझना होगा, हमारा जो फ़ोन है उसमें रैम कितना है, क्या हमारा जो फ़ोन है ये लो एंड डिवाइस है या हाई एंड डिवाइस है। तो ये पूरा चीज़ डिपेंड करता है रैम के ऊपर। मतलब यहाँ पर हमारा फ़ोन में रैम जितना ज़्यादा होगा उतना बेहतर ये जो गेम है ये रन करेगा, ठीक है। स्मूथली हमें यहाँ पर gameplay देखने को मिलेगा। पर हमारा फ़ोन यहाँ पर अगर लो एंड डिवाइस है, मतलब हमारा फ़ोन में चार जी बी से अंदर रैम है, दो जी बी से अंदर रैम है, तो क्या करें, कैसे हम Indian train crossing 3D game को स्मूथली खेल सकते हैं। और फिलहाल मैं जिस फ़ोन से indian train crossing 3D game को खेलता हूँ उसका रैम चार जी बी है भाई। और मुझे भी gameplay में थोड़ा यहाँ पर लैग इशू देखने को मिल रहा था भाई, खास करके जब रेलवे जंक्शन में बहुत सारा ट्रेन आ जाता है ना, तो भाई उस टाइम ना थोड़ा यहाँ पर लैग देखने को मिलता है। तो मैं यहाँ पर ग्राफिक सेटिंग्स में गया और यहाँ पर कुछ सेटिंग्स को चेंज करके फिर ट्राई कर रहा था और मैं देख रहा था कौन सा सेटिंग्स पे हमारा जो गेम है ये थोड़ा स्मूथ रन करता है। और यहाँ पर मैं अपना फ़ोन का रैम के हिसाब से ना ग्राफिक सेटिंग्स को सिलेक्ट किया। मतलब यहाँ पर चार ऑप्शन हमें मिलता है, लो, मीडियम, हाई और अल्ट्रा। तो भाई अल्ट्रा जो है ना वो बहुत ही मतलब औसम है, उसका ग्राफिक्स जो है भाई, उसका जो टेक्सचर होता है, उसका जो डिटेल्ड होता है वो काफ़ी औसम होता है। तो फ्रेंड्स चलो अब हम देखेंगे कौन सा सेटिंग्स यहाँ पर हम चेंज कर सकते हैं। तो पहले तो आप यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए आपका ग्राफिक सेटिंग्स कौन सा चाहिए, ठीक है। तो आप वो पहले सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद आप अगर मीडियम पे खेलना चाहेंगे तो भाई आपका जो gameplay है ये काफ़ी हद तक स्मूथ हो जाएगा फ्रेंड्स। और यहाँ पर प्लेयर मूवमेंट स्पीड, ठीक है, ये आप इंक्रीज भी कर सकते हो, डिक्रीज भी कर सकते हो, ठीक है। तो मैं फिलहाल यहाँ पर अपने हिसाब से रखा हूँ। और दूसरा ऑप्शन यहाँ पर प्लेयर रोटेशन स्पीड, ये भी आप अपने हिसाब से रख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आता है यूआई बटन ट्रांसपेरेंसी। तो यहाँ पर देखो फ्रेंड्स, मैंने फिलहाल तो पॉइंट फाइव रखा है। मतलब gameplay के अंदर आपको जो अप एंड डाउन, राइट और लेफ्ट जो ये कंट्रोल होता है ना, जिसके मदद से हम प्लेयर को मूव करते हैं, ठीक है, गाड़ी को ड्राइव करता है, तो ये उतना ज़्यादा यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। और जितना इसको हम कम करते रहेंगे, ये जो बटन्स है ये यहाँ पर थोड़ा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम जो है इसका वैल्यू उतना ज़्यादा यहाँ पर डिक्रीज नहीं करेंगे, नहीं तो भाई वो you I buttons देखने को हमें थोड़ा दिक्कत हो सकता है। तो फिलहाल के लिए यहाँ पर मैं पॉइंट फोर फाइव या पॉइंट फाइव के बीच में रखता हूँ फ्रेंड्स, ये आपके हिसाब से आप रख सकते हो, ठीक है। आप ये ज़रूर ट्राई करके देखना फ्रेंड्स। उसके बाद जो दो ऑप्शन हमें देखने को मिलता है, शो एफपीएस, ये मेरे फ़िलहाल के लिए ऑफ है, ये आप ऑन भी कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद है मैक्स एफपीएस लिमिट, जो मैं यहाँ पर 45 में सेट किया हूँ, तो ये आप थोड़ा इंक्रीज भी कर सकते हो, मतलब ये 60 तक जा सकता है, तो ये 60 भी कर सकते हो फ्रेंड्स, 60 एफपीएस, ठीक है। तो आप सब यहाँ पर ये जो चारों मतलब ग्राफिक्स होता है ना, लो, मीडियम, हाई और अल्ट्रा, इसमें एक बार सिलेक्ट करके ये जो अंदर में सब मेनू होता है इसको चेंज करके ट्राई करते रहो फ्रेंड्स, और आपको देखो कौन सा में आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है और काफ़ी हद तक हमें gameplay में कम लैग देखने को मिलता है। तो आज का वीडियो बस इतना ही फ्रेंड्स, मुझे आप कमेंट्स करके ज़रूर बताना आज का ये वीडियो आपको कैसे लगे। बहुत जल्द मिलेंगे दूसरा एक gameplay वीडियो के साथ। Thank you.